जैहिंद महामहिम राश्पती जी आदर्निय उपराश्पती जी आदर्निय स्पीकर महताई स्रिमान प्रणाज जी और सभी आदर्निय जन प्रतिनिति गण कुछ दिन और कुछ आफसार ऐसे होते हैं जो अतीत के साथ हमारे समंधों को मजबुती देते हैं हमें बहतर भविश्च में और उस दिख्षा में काम करने के लिए प्रेरित करते हैं आज ये 26 नमंबर का दिवस आएकिहासिक दिवस है सत्तर साल पहले हमने विजिवत रुप से एक नए रंग रुप के साथ सम्मिधान को अंगिकार किया था लेकिन साथ साथ आच चविश नमंबर दर्द भी पहुँचाता है जब भारत की महान उच्च परंपराएं हजारों साल की संस्कृतिक विरासत वसुध है कुटुम कम के विचार को लेकर के जीने वाली इस महान परंपरा उसे आज ही के चविश नमंबर के दीन मुंबई मैं आतंकवादी मनसुबों ने चलनी करने का प्रयास किया था मैं आज उन सभी हुतात्माओं को नमन करता हूँ साथ दसक पहले इसी सेंट्रल हॉल में कितनी ही पवित्र आवाजों की गुंज थी समिधान के एक-एक अनुक्षेद पर बारीकी से गहन चर्चा हुई तरक आये, तथ्या आये, विचार आये आस्था की चर्चा हुई विश्वाद की चर्चा हुई सपनों की चर्चा हुई संकल्पों की चर्चा हुई एक प्रकार से ये सदन, ये जगा ज्यान का महाकूंब था और जहां पर भारत के हर क्योने के सपनों को शब्दों में मढ़ने का एक भरपूर प्रयास हुआ था डॉक्टर रादेंदर प्रिशात, डॉक्टर भीम राव बाबसाब अंडेकर, सरदार वल्लभाई पतेल, पंडित नहरू, आचार्य क्रपलानी जी, मौलाना आजहात, पुर्शतम्दास चंडन, सुचिता क्रपलानी जी, हंसा मैता, एल्डी कृष्ण स्वामी अईयर, एन गौपाला स्वामी आएंगर, जौन मताई, अनगिनत ऐसे महापुरूश, जिन्होंने प्रतेक्ष और अप्रतेक्ष योगदान दे करके, हमें इस महान विरासत हमारे हाथों में सुप्रत की है, आज के इस अवसर पर, मैं उन सभी महान विपूतियों को समरन करता हूँ, और उनका आदर पुर्वक नमन करता हूँ, आज अपनी बात की शुरुवात मैं आप सभी को, बाबा साब आम्बेर करने 25 नमबर 1949, समिधान अंगिकार करने के एक दिन पुर्वा, अपने आखरी भाषन में जो बाते कही थी, उसका जुरूर ना करना चाहूँगा, बाबा साब ने देश को याद दिलाये था, कि भारत पहली बाद 1947 में आजाद हुआ है, या फिर 26 जनवरी 1950 को गंतंत्र बना ऐसान नहीं है, भारत पहले भी आजाद था, और हमारे हाँ अनेक रिपब्लिक भी थे, अरोना ने आगे व्यथा बेख सकी थे, लेकिन अपनी ही गल्पियों से, हमने अतीत में आजादी भी खोई है, और रिपब्लिक करेक्टर भी गवाया है, ऐसे में बाबा साम ने देश को चेताते हुए पूछा था, कि हमें आजादी भी मिल गई, गंतंत्र भी हो गई, लेकिन क्या हम इसको बनाए रख सकते हैं, क्या अतीत से हम सबक ले सकते हैं, आज अगर बाबा साब होते, तो उनसे अधिक प्रसनता शाहिद कीसी को होती, क्योंकि भारत ने इतने वर्षों में न केवल उनके सवानों का उत्तर दिया है, बल्कि अपने आजादी को, लोगतंत्र को और सम्रुद और ससक्त किया है, और इसलिए आज के इस अफसर पर मैं आप सभी को बीते साथ दसक में समिधान की भावना को अक्षुन रखने वाली विधाई का, कायर पालिका और न्याई पालिका के सभी साथियों को गवरोपुरुद स्मर्ण करता हूं, नमन करता हूं, मैं विशेश का और पर एक सो तीस करोड भारत वहसियों के सामने नत्मस्तक हूं, जिनोंने भारत के लोगतंत्र के प्रती आस्था को कभी कम नहीं होने दिया, हमारे समिधान को हमेशा एक पवित्र ग्रंथ माना, गाइडिंग लाइक माना, समिधान के सत्तर वर्ष हमारे लिए हर्ष, उत्कर्ष और निश्कर्ष का गाँ मीला जुला भाव लेकर के आये हैं, हर्ष ये हैं कि समिधान की भावना अटल और अडिग रही है, अगर कभी कुछ इस तरह के प्रयास हुए भी हैं, तो देश वाज़ियों ने मिल करके उनको अथभल किया है, समिधान पर आच नहीं आले दी हैं, पुतकर्ष इस बात को हम जुरूर रजिश्चा करते हैं कि हमारे समिधान की मजबूति के कारण ही, एक भारत, स्रेश्च भारत की तरफ हम आगे बढ़ पाए हैं, हमने तमाम सुधार मिल जुल करके समिधान के दाइरे में रह करके किये हैं, और निश्कर्ष ये हैं कि ये विशांग और विविद भरा भारत प्रगति के लिए, सुनहरे बविश्च के लिए, नए भारत के लिए भी हमारे सामने सिर्फ और सिर्फ समिधान, समिधान की मर्यादाए, समिधान की भावना, यही एक मात्र रास्ता है, एशह पन्था है, हमारा समिधान हमारे लिए सबसे बड़ा और पवितर ग्रंथ है, एक ऐसा ग्रंथ जिसमें हमारे जीवन की, हमारे समाज की, हमारी परंपराव, हमारे मान्नेताव, हमारे व्यहवार, हमारे आचार, उन सब के साथ का समावेज हैं, साथ-साथ अनेग चुनोतियों का समाधान भी है हमारा समिधान इतना व्यापक इसलिए है, क्योंकि इसमें हमें बाहरी प्रकाश के लिए अपनी खिड़कियां खोल रखी है और उसके साथ भीतर का जो प्रकाश है, उसको भी और अधिक प्रज्वलित करने का अवसर भी दिया है आज इस अवसर पर जब हम कहेंगे तो मैं एक बात 2014 में लाल कीजे के प्राचीज से जो मैंने कही थी उसको दोहराओं का समिधान को अगर दो सरल भाषा में कहना है, तो कहूंगा Dignity for Indian and Unity for India इनी दो मंत्रों को हमारे समिधार ने साकार किया है नागरिक की Dignity को सर्वच्च रखा है और संपूर्ण भारत की एकतावर अखंड़ता को अक्षुन रखा है हमारा समिधान वैश्विक लोग संत्र की सर्वोस्क्रस्ट उपलब्दी है यह न केवल अधिकारों के प्रती सजग हैं बलकि हमारे कर्टव्यों के प्रती जागरुगी बनाता है एक दर्श्टी से हमारा समिधान दुनिया में सबसे अधिक पंथ निर्प्रेक्ष है हमें क्या करना है कितने बड़े सपने देखने हैं और कहां तक पहुचना है इसके लिए किसी भी प्रकार की बंदिस नहीं है समिधान में ही अधिकार की बात है और समिधान में ही कर्टव्यों के पानन की अपेच्छा है क्या हम एक व्यस्टी के तौर पर एक परिवार के तौर पर एक समाज के तौर पर अपने कर्टव्यों को लेकर उतने ही गंबी है जितना चीज हमारा समिधान हमारा देश हमारे देश्वासियों के सपने हमसे अपेच्छा करते हैं जैसा कि राजेंदर बाबुजी ने कहा था कि जो कॉंस्टिटूशन में लीखा नहीं है उसको हमें कन्वेंशन से स्थापित करना होगा और यही भारत की विशेश्था भी है बीते दसकों में हमने अपने अधिकारों पर बल दिया और वो आवशक भी था ठीक भी था क्योंकि समाज में ऐसी व्यवस्थाएं बन गई थी जिनके चलते एक बड़े वर्ग को अधिकारों से वन्चित रखा गया था बिना अधिकारों से परिचे कराए इस बड़े वर्ग को समानता समता और न्याय का एसाद दिया दिला पाना संभव नहीं था लेकिन आज समय की माँग है कि जब हमें अधिकारों के साथ ही एक नागरी से तौर पर अपने कर्तव्यों अपने दाइत्वा पर मंधन करना ही होगा क्योंकि दाइत्वा को निभाए बिना हम अपने अधिकारों को सुरक्षित नहीं रख सकते अधिकारों और कर्तव्यों के बीच का एक अतूट रिस्ता है और इस रिस्ते को महत्मा गांधी जी ने बहुत विशेश उस्ते बखुभी समझाया था आज जब देश पुझ बापु के एक सो पचासवी जैनती का पर्व मना रहा है तो उनकी बातें बहुत प्रासंगी हो जाती है वो कहते थे राइट इस डूटी बैल परफॉर्म उन्होंने एक जगर लिखा भी था कि मैंने अपनी अनपड लेकिन समझदार मां से शिखा है कि सभी अधिकार आपके द्वारा सच्ची निस्था से निभाए गए अपने कर्तव्यों से ही आते है पिछली सतावजी की शुरुवाती दसकों में जब पूरी दुनिया अधिकार के बारे में बात कर रही थी तब गांधी जी ने एक कदम आगे बढ़ते हुए कहा था आईए हम लोग नागरिकों के कर्तव्य यानि डूटी इस अवा सिटिजन के बारे में बात करते हैं 1947 में युनिवस्टो के महा निर्देशक डॉक्टरल जूलियन हस्कले ने विश्व के साथ बड़े महनुभावों को बड़ी भजी हस्तियों को एक पत्र लिखा था और उनसे मार्गर्शन मांगा था और उन्होंने पत्र में पूछा था कि वर्ल्ड चार्टर ऑफ हुमन राइट्स ये बनाना है तो उसका आधार क्या हो और इस बारे में उन्होंने दुनिया के महानुभावों के अपनी राय मांगी था महत्मा गांधी के सीवी बांगे थी लेकिन दुनिया के हर किसी ने जो अपनी प्राय दिया महत्मा गांधी का कुछ अलग था मात्मा जी ने कहा था उन्होंने जवाब दिया था कि हम अपने जीवन के अधिकार सभी अरजित कर सकते हैं जम नागरी के तौर पर अपने कर्टब्यों को पूरी तरह से निभाएं यहने एक प्रकार से कर्टब्यों में ही अधिकारों की रक्षा है इसकी वकालत महत्मा गांधी ने उत समय भी की थी जब हम दाइक्व की बात करते हैं कर्टब्य की बात करते हैं तो यह बहुत ही सामान्य जिम्मेदार्या हैं जिनको निभाने से एक राश के रुप में हमारे संकल्प सिद्ध होते हैं और हमें ये भी बहुत पर्ष्ट ज्यान देना होगा कि कर्टब्य और सेवा कभी कभी हम सेवा को ही कर्टब्य मान लेते हैं सेवा भाव संस्कार हर समाज के लिए बहुत एहमियत रखते हैं लेकिन सेवा भाव से भी करतब्य कुछ और है और उस पर कभी-कभी हमारा ज्ञान नहीं जाता है आप सड़क पर चल रहे किसी व्यक्ति को कहीं कोई मदद की जरूत है आप करते हैं वो एक प्रकार सेवा भाव है यह सेवा भाव किसी भी समाज को मानोता को बहुत ससक्ता करता है लेकिन करतब व्यभाव इस से थोड़ा अलग है रोड पर किसी को तकलीब हुई आपने मदद की अच्छी बात है लेकिन अगर मैंने ट्राफिक नियमों का पानन किया और कभी किसी को तकलीब न हो ऐसी व्यवस्ता का मैं हिस्सा बना वो बेरा करतब गया है आप जो कुछ भी कर रहे हैं उसके साथ एक सवाल जोड़कर अगर हम देखते हैं कि मैं जो कुछ भी कर रहा है क्या उससे मेरा देश मजबूत होता है कि परिवार के सदसे के नाते हम हर चीज वो करते हैं जिससे हमारे परिवार के शक्ति बढ़े उसी प्रकार से नागरिक के नाते हम वो करें जिससे हमारे देश की ताकट बढ़े हैं हमारा राष्ट सकृत हाली हो. एक नागरी जब अपने बच्चे को स्कूल भेजता है तो वो माबाप अपना कर्टब निभाते हैं लेकिन वे माबाप जागरुक्ता पुरवक अपने बच्चे को मास्त्रुभासा सिखने का अगरण रखते हैं तो वो एक नागरिक का कर्तब निभाते हैं देश सेवा का कर्तब निभाते हैं और इसलिए एक वेक्षी है छोटी छोटी चीजे होती है अगर बुंद बुंद पानी बचाता है वो अपना नागरिक कर्तब भी निभाता है अगर टीका करान सामने से जाकर के टीका करन का काम कर लेता है किसी सब्सकार के देश को आगे ले जाने में बहुत बड़ी सुब्सकार के रूप में हम समस्कार के रूप में विक्सित करें तो हमें देश को आगे ले जाने में बहुत बड़ी सुविदा बढ़ती है ये सवाल जब तक देश के प्रतेग नागरिक के चित्न में उसकी चेतना में सर्वो पर ही नहीं होंगे हमारे नागरिक करतब्र कहीं ने कहीं कमजोर होते चले जाएंगे और वो किसी न किसी रूप में किसी दूसरे के अधिकार को हानी पहुँचाते हैं और इसलिए औरों के अधिकारों की चिंता के लिए भी अपने करतवियों पर बल देना हम लोगों का जाई क्व बनता है और जन्प्रति के नाद, प्रतिनीजी के नाते, हमारे जिम्मेवारी कुछ और अधीक होती हैं, दोहरी होती हैं, हमारे सामने constitution values को मजबूत करने के साथ साथ, खुद को भी एक आदर्श के रूप में प्रसूत करना, यह हमारा दाई को बन जाता है, और हमें समाज में सार्फक बदलाव लाने के लिए, इस कर्तवे को भी निभाना ही होगा, हमारी कोशिश होनी चाहिए, कि अपने हर कारकम में, हर बात्चीश में हम duties पर focus करें, जनता के साथ समवाज करते समय, duties की बात करना हम न भूलें, हमारा सम्विदान, हम भारत के लोग से शुरू होता है, We are the people of India, हम भारत के लोग ही इसकी ताकत हैं, हम ही इसकी प्रेणा हैं, और हम ही इसका उद्देश हैं, मैं जो कुछ हूँ, वह समाज के लिए हूँ, देश के लिए हूँ, यही करते विभाव हमारी प्रेणा का स्रोत है, मैं आप सभी का आवान करता हूँ, कि हम सब इस संकल्प शक्ति के साथ मिलकर भारत के एक जिम्मेदार नागरिक के तोर पर अपने करतवियों का पालन करें, आईए, अपने गनतत्रत को हम करतवियों से ओत प्रोत नई संस्रिशी की तरफ लेकर के जाएं, आईए, हम सब देश के नव नागरिक बने, नेक नागरिक बने, मैं कामना करता हूँ, कि ये समिधान दिवस हमारे समिधान के आदर्सों को कायम रखने, और राश्न निर्मान में योगदान देने के हमारी प्रतिविद्धता को बज़ ले, हमारे समिधान निर्माताओं ने, जो उसे पुरा करने की हमें शक्ति दे और ये पवित्र धरती हैं जहां ये मन्थन हुआ था यहां पर उसकी गुंज है ये गुंज हमें अवश्य आशिरवाद देगी ये गुंज हमें अवश्य प्रेणा देगी ये गुंज हमें अवश्य सक्ति देगी ये गुंज हमें अवश अश्य दिशा देगी इसी एक भावना के साथ मैं फिर एक बार आज समिधान दिवस के पवित्र मोके पर पुझ बाबा स्हाब आम्बेटर को प्रणाम करता हूं समिधान निर्माताओं को प्रणाम करता हूं और देश वाज्यों को बहुत-बहुत शुक्वावना देता हूं माननीय उपराश्रपती और राज्य सभा के सभापती अतिथियों को संबोधित करेंगे